ले जनाब, आपने स्टैटिस्टिकल मेथड के नाम इतने ज़्यादा सुन लिए, अब आप कंफ्यूज होंगे कौन सा टेस्ट कैसे लगता है, उसको इंटरप्रेट कैसे करना है। अगर आप एक थीसिस पे स्टैट लगा रहे हैं तो इंटरप्रिटेशन क्या होती है, टेंशन नहीं लेने का। क्यों? क्योंकि इस लेक्चर के अंदर हम एक केस स्टडी करने वाले हैं और डेटा सेट्स पे बारी बारी आपको लगा के दिखाने वाला हूँ कि स्टैट कैसे लगाई जाती है। अगर आप उन लोगों में से एक हैं जो statistics for data science सीख रहे हैं, या आप statistics को अपने थीसिस में लगाने के लिए चेक कर रहे हैं, या आप डिफरेंट किस्म के मीन्स को कंपेयर करने के लिए statistics का यूज़ करने वाले हैं, सो ये वीडियो आपके लिए है। एक्सप्लोरेटरी data analysis की बेसिक्स, जहाँ पे आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे होते हैं, या चार जो डिफरेंट पिलर्स हैं, रिलेशनशिप और कंपोजिशन भी है उसके अंदर, उसको कैसे हमने हल करना है। Let's jump into the screen. ये जनाब आपके सामने स्क्रीन नज़र आ रही है। मैं यहाँ पे एक नई नोटबुक बनाऊंगा ताकि ये नोटबुक जो है ये आपके पास अवेलेबल हो। इसको मैं ज़ीरो सेवन केस स्टडी का नाम देने वाला हूँ, case study dot I P Y N B, और ये केस स्टडी आपके पास ये पूरे का पूरा कोड आ जाएगा। ठीक है, अब सबसे पहले इस केस स्टडी को फॉर स्टैटिस्टिकल मेथड्स, ठीक है, और अगर आप इस वीडियो को देखने वाले हैं तो एक बात का ख्याल रखें कि इस पे थोड़ा सा टाइम हम ज़्यादा लगाएंगे ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ आ जाएं। सो स्टे विद मी और रिलैक्स होके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो लाइब्रेरीज़ आपने यूज़ करनी है, इंपोर्ट लाइब्रेरीज़, ख़ास तौर पे जितने भी हमने टेस्ट देखने हैं उसके अंदर जो है आपके पास कुछ लाइब्रेरीज़ बहुत ज़रूरी हैं, जिसमें सबसे पहली है जी import pandas as P D। हम python यूज़ कर रहे हैं बाय the way, जिनको नहीं पता। नमपाई यूज़ करेंगे, हम मैटप्लॉटलिब यूज़ करेंगे, सीबॉर्न को यूज़ करेंगे, फिर हम इंपोर्ट करेंगे scipy dot stats as stats. इसके बाद हम ऑब्वियसली स्टैट्स मॉडल में से एस एम करेंगे और फिर हम यहाँ पे import stats models, stats models dot multivariate dot MANOVA हमने किया था एज मनोवा कर लेते हैं। और भी हमें कोई लाइब्रेरी चाहिए होंगी तो हम उसको इंपोर्ट कर लेंगे। Let me see into the previous lecture, अगर हमने इसमें से कोई और लाइब्रेरी जो है हम भूल गए हों तो हम वो भी अभी से कर लें ताकि हमारे माइंड में रहे कि हमने ये वाली लाइब्रेरी, बिल्कुल ओ एल एस रहता था। ओके, तो यहाँ पे हम स्टैट्स मॉडल में से ओ एल एस भी कर लेते हैं। ये जनाब आला लाइब्रेरीज़ हैं, आपने अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं है तो पांडास को इंस्टॉल कर लें, नमपाई को इंस्टॉल कर लें, मैटप्लॉटलिब को, सीबॉर्न को, साइपाई को एंड स्टैट्स मॉडल्स को। यानी कि आप इस तरीके से पिप इंस्टॉल, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आपके पास आ जाए, आप इस कमांड को भी रन कीजिएगा, pandas, numpy, matplotlib, seaborn और साइपाई फिर स्टैट्स मॉडल्स और या दैट्स इट। ये आप इनको इस इसको रन करेंगे तो आपके पास आ जाएगी। मैं इसको कमेंट आउट कर रहा हूँ ताकि मैं इसको रन ना कर बैठूँ। सो आपने इसको रन करना है तो आपके पास ये सारी लाइब्रेरीज आ जाएंगी, ठीक है जी। अब पहला काम हम करने वाले हैं और टेस्ट को आहिस्ता आहिस्ता लगा के देखना स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहला जो हमारा टेस्ट होगा वो chi squared test होगा, ठीक है। chi square test जो है ये यूजुअली chi square test भी कहलाता है और chi squared भी, ठीक है। सो आपने इससे परेशान नहीं होना। और हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने एक काम करना है, पहले एक डेटा बना लेते हैं और उसकी फ्रीक्वेंसी लिख लेते हैं हमारे पास, और हम इस टेस्ट को वहाँ पे लगा के देखते हैं, ठीक है। और हमारा एक फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट है जिसके अंदर हम ये अज्यूम करते हैं, ये वाली चीज़ हम अज्यूम करते हैं, सॉरी नॉट दिस वन, हम अज्यूम करते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन जो एक्सपेक्टेड है 50% वेजिटेरियन एंड 50% नॉन वेजिटेरियन है, ठीक है। एक्सपेक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन है हमारी एक रेस्टोरेंट के अंदर, और हम चेक करना चाहते हैं कि जो टेस्ट है हमारे सैंपल का, क्या वो डिस्ट्रीब्यूशन इस, इस ऑब्जर्व्ड डिस्ट्रीब्यूशन जो है इस एक्सपेक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन के साथ मैच करती है कि नहीं। इसको हम गुडनेस ऑफ फिट मॉडल भी बोलेंगे, गुडनेस ऑफ फिट। इसका मतलब ये है कि डेटा के अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशंस हैं, क्या उसकी बेस पे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो डेटा हमारे पास आ रहा है वो हमारे मॉडल के साथ मैच कर रहा है या नहीं, ठीक है। गुडनेस ऑफ फिट का मॉडल भी इसे बोला जाता है। अब हमने लगाना कैसे है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे import numpy as np करेंगे, ठीक है, और from scipy stats, from scipy dot stats, ठीक है, और इसी के साथ हम chi squared को इंपोर्ट कर लेंगे। chi squared contingency नहीं हमने करना, हमने इस दफ़ा करना है chi squared। और आप जैसे यहाँ पे काई लिखेंगे तो ये सारे chi squared के टेस्ट हैं, chi square, chi square gen, chi gen, chi square, chi, chi square contingency, फिर आपके पास इस तरीके से आ जाते हैं। तो मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ chi square को इंपोर्ट करूँगा फॉर नाउ, ठीक है। ये दोबारा से मैं क्यों कर रहा हूँ, ताकि आप जब भी कोई टेस्ट लगाना चाहें तो आप यहीं से, अ, इन चीज़ों को लिख लें। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे करेंगे हाइपोथेटिकल ऑब्जर्व्ड वैल्यू का ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसीज, इसका हमने यहाँ पे डेटा जनरेट करना है। तो मैं यहाँ पे ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी का डेटा लिख देता हूँ, फ्रीक्वेंसीज का।
मैं बल्कि कोड उठा के आपको दिखा देता हूँ ताकि ईजी हो जाए और हमारा थोड़ा सा टाइम बच जाए। सो, ये आपके पास ऑब्जर्व्ड जो, सॉरी, हाइपोथेटिकल ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी है, जो आपने ऑब्जर्व किया अपने डेटा को जब मेजर किया तो आपके पास कुछ इस तरीके से डेटा आया। यानी कि आपका डेटा बता रहा है कि तीस आपके पास वेजिटेरियन लोग हैं और सत्तर आपके पास नॉन वेजिटेरियन मील्स हैं, ठीक है। So you, you have this idea in your mind, तीस और सत्तर की यहाँ पे रेशियो है। आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फिफ्टी फिफ्टी डिस्ट्रीब्यूशन है दोनों की, लेकिन जब आपने ऑब्जर्व किया तो वो तीस सत्तर आई, ठीक है। अब हमने ये अंदाज़ा लगाना है काई स्क्वायर स्टैट के थ्रू कि हमारे पास जो ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी है क्या ये एक्सपेक्टेड से चेंज हो रही है कि नहीं हो रही, ठीक है। और हम यहाँ पे इस टेस्ट को लगाने के बाद प्रिंट कर सकते हैं print results with if else conditions. आप इसको इफ एल्स कंडीशंस के थ्रू भी प्रिंट कर सकते हैं, it's totally up to you. Let's see, chi square test statistic हमें सोलह बताती है। सोलह क्या है, अगर आप गौर करें तो हमारे पास इन दोनों में जो बेसिक डिफरेंस आ रहा है वो सोलह के करीब वैल्यूज़ का आ रहा है। आई नो कि वो ज़्यादा फ़र्क है, लेकिन इफ़ यू रिमेंबर कि आपके पास कुछ इस तरीके से स्टैटिस्टिक आ रही है, काई स्क्वायर स्टैटिस्टिक्स है जो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे काउंट होती है। लेकिन यहाँ पे हमें हमारे पास क्या चीज़ आ रही है, अगर आप गौर करें हमारे पास P value is far less than point zero five. इसका मतलब क्या हुआ कि हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं। नल हाइपोथेसिस क्या कहता है? नल हाइपोथेसिस ये हमें बताता है कि दोनों वैल्यूज़ हमारे पास उनमें कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर वैल्यू इसकी ज़्यादा आ जाए पी वैल्यू से, मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ, ये इस तरीके से। अब यहाँ पे जब पी की वैल्यू कम आई तो हमने बता दिया कि नल हाइपोथेसिस को हम रिजेक्ट करते हैं। There is a significant difference between the groups. कौन से ग्रुप्स? हमारी जो ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी है वो एक्सपेक्टेड से डिफरेंट है। सो इसका मतलब है जो हमने डेटा मेजर किया है, ऑब्वियसली आम अंदाजे से भी आपको पता चल जाएगा, वो जो डेटा है वो हमारी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक पूरा नहीं आया। तो इसको chi square test कहते हैं on one sample. One sample क्या है? वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन एक ही कॉलम के अंदर उनकी वैल्यूज, ठीक हो गया। ये काई स्क्वायर का टेस्ट हमारे पास इस तरीके से लग जाता है। अब हमारे पास ये ऑब्जर्व आ गया कि यार हम चाह रहे थे फिफ्टी फिफ्टी, लेकिन डेटा आया थर्टी सेवेंटी का, चलो टेस्ट लगा के देखते हैं कि ये दोनों आपस में सेम है कि नहीं। ये तो आपको आंखों से भी पता चल जाएगा कि फ़र्क है, लेकिन जब आपके पास सैंपल में यूनिक वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा होंगी तब इसमें प्रॉब्लम आएगी और अच्छी खासी प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। इस वजह से हम क्या करते हैं, chi square test को यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब इसकी एग्जाम्पल आप कैसे लगा सकते हैं, लेट मी सी। और, अ, फिफ्टी फिफ्टी डिस्ट्रीब्यूशन, सेवेंटी थर्टी, बीस का फ़र्क एक ही साइड पे आपके सामने आ गया। अब chi square test सेकंड वाले पे चलते हैं और उसमें देखते हैं कि हमारे पास chi squared कॉन्टीजेंसी टेस्ट जो होता है वो क्या होता है, ठीक है। और कॉन्टीजेंसी टेस्ट को हम लगा के देखते हैं टिप्स के डेटा सेट पे, राइट। लेट्स सी, हम यहाँ पे इंपोर्ट नमपाई एज एन पी करते हैं, ठीक है, import seaborn as S N S करते हैं, ठीक है, और from scipy dot stat import chi squared contingency कर लेते हैं। डेटा को लोड करते हैं, उसके लिए हम करते हैं D F is equal to S N S dot load data set, और यहाँ पे टिप्स का डेटा लेके आते हैं जो ओरिजिनल डेटा सेट है, which look something like this. लें जनाब, ये वाला डेटा है हमारे पास total bill tip sex smoker day time and size की बेस पे, ठीक है। तो हमारे पास chi square test लगेगा सिर्फ कैटेगोरिकल वेरिएबल पे, जो पीछे भी लगाया हमने सिर्फ कैटेगोरिकल पे लगाया, जो वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन की टाइप्स थी उनकी फ्रीक्वेंसी। अब दोबारा से ये भी लगेगा कैटेगोरिकल वेरिएबल्स पे। तो सबसे पहले हमने क्या करना होता है, हमने बेसिकली डेटा को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। अब इसके बाद हम इसका कॉन्टीजेंसी टेबल बनाते हैं, क्रिएट अ कॉन्टीजेंसी टेबल, और उसके लिए इसको क्रॉस टेबल भी बोला जाता है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ contingency, contingency table is equal to, हम इसके आगे P D dot cross tab, cross tab हमने बनाना है क्योंकि हमने पी डी को भी यूज़ किया, तो मैं यहाँ पे पांडास की लाइब्रेरी को भी इंपोर्ट करता हूँ, सिर्फ आपको बताने के लिए कि ये लाइब्रेरीज यूज़ हो रही हैं। तो यहाँ पे मैंने कॉन्टीजेंसी टेबल के लिए क्रॉस टैब बना लिया। अब हमने यहाँ से दो कॉलम्स ऐसे सेलेक्ट करने जिनमें फ़र्क देखना है। मैं चाहता हूँ सेक्स का देख लें, यानी कि मेल फीमेल का, और साथ में जो दूसरा हम देखें वो देखें जनाब आपका स्मोकर का, ठीक है। और इसमें देखते हैं कि क्या सेक्स की बेस पे स्मोकिंग में कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता, ठीक है। ये हमारा मेन टास्क है। और यहाँ पे कॉन्टीजेंसी टेबल जो है उसको हम शो करते हैं, it will look something like this. गौर करें आप इस पे, ये है कॉन्टीजेंसी टेबल। कॉन्टीजेंसी टेबल क्या होता है, बेसिकली आप फ्रीक्वेंसीज इसके अंदर ऐड करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर स्मोकर आपका येस है, यानी कि स्मोकर मेल हैं तो सिक्सटी हैं, फीमेल स्मोकर हैं तो आपके तैंतीस हैं, ठीक है। नॉन स्मोकर जो हैं मेल वो सतानवे हैं और फीमेल नॉन स्मोकर जो हैं वो 54 हैं। अब इन चार वैल्यूज़ की बेस पे काई स्क्वायर कॉन्टिजेंसी टेस्ट लगेगा जो हमें बताएगा कि क्या मेल और फीमेल इनकी बेस जो जेंडर है वो स्मोकर और नॉन स्मोकर पे इम्पैक्ट होता है, यानी कि क्या हम कह सकते हैं कि लड़के ज़्यादा स्मोकर हैं या हम कह सकते हैं कि लड़कियां ज़्यादा स्मोकर हैं, या हम ये भी कह सकते हैं कि इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। तो फ़र्क को तलाश करने के लिए हम यहाँ पे काई स्क्वायर्ड कॉन्टिजेंसी टेबल के ऊपर टेस्ट लगाने वाले हैं। तो उसी टेस्ट को हम बोलते हैं perform the chi squared test. यहाँ पे हम chi square test लगाएंगे और टेस्ट लगाने के लिए आप chi square P, degree of freedom and expected, ठीक है, इन चार चीज़ों को आप देख के आते हैं। एक्सपेक्टेड और ऑब्जर्व्ड में फ़र्क, ये आपका ऑब्जर्व्ड है, ये एक्सपेक्टेड है। लेट्स सी हमारे पास जो टेबल की बात, हमारे पास जो आउटपुट रिजल्ट्स आ रहे हैं, आउटपुट रिजल्ट्स, उनको हम यहाँ पे प्रिंट करते हैं। ये एक हो गया काई स्क्वायर का, पी का वैल्यू आ गई, डिग्री ऑफ फ्रीडम आ गई एंड एक्सपेक्टेड हमारे पास जो अरे है वो आ गई। इसको मैं रन करता हूँ and here you go. Chi square statistic zero है, पी की वैल्यू हमें बताती है वन, डिग्री ऑफ फ्रीडम भी हमारे पास वन है। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, आपके पास ये जो मेल और फीमेल है इसका इम्पैक्ट सेक्स पे देख रहे हैं तो दो हमारे पास वैल्यूज़ हैं, उसमें से एक अगर आप निकाल दें तो उसको डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। बाय द वे इस पे हम डिस्कशन करेंगे। ये हमारी एक्सपेक्टेड वैल्यू है और ये हमारे पास जो है एक्सपेक्टेड वैल्यू की बेस पे ये हमारे पास जो है, ये हमारे पास जो है ऑब्जर्व्ड वैल्यू है। तो हमने क्या किया है बेसिकली इनकी बेस पे ये वाली चीज़ें जो हैं ये कंपैरिजन में आती हैं। But for now we will see only P value. P value कितनी है जी? पी वैल्यू है वन। इसका मतलब क्या है, अब यहाँ पे लिखते हैं print the results based on if else condition. और इफ एल्स कंडीशन हमें क्या बताती हैं कि अगर वो कम हो तो क्या होगा और अगर ज़्यादा हो तो क्या होगा पी की वैल्यू को, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों हमने बता दिया और इफ एल्स कंडीशन हमें यही बताती है कि अगर पी की वैल्यू लेस देन 0.05 है हम रिजेक्ट करेंगे नल हाइपोथेसिस को, there is a significant difference between the groups, ठीक है, यानी कि मेल और फीमेल जो हैं उनकी बेस में अच्छा खासा फ़र्क आ रहा है स्मोकिंग का। फिर प्रिंट करते हैं fail to reject null hypothesis और उसको हम रन करके देखते हैं and here you go, fail to reject null hypothesis, there is no significant difference between the groups, यानी कि लड़के और लड़कियां बराबर सिगरेटें पीते हैं, सीधी जी गल है, सही है यहाँ पे। लेकिन ये था टिप्स का डेटा, ये वेस्टर्न कंट्रीज का डेटा होता है। अब हम देखते हैं कि क्या मेल और फीमेल किसी एक टाइम में रुझान है उनका, टाइम की बेस पे अगर हम देखें। सो लेट्स सी, टाइम मैं इसमें ऐड करता हूँ तो ये आ गया जी लंच और डिनर, दो टाइम है। ये मेल हैं तैंतीस आते हैं लंच टाइम, फीमेल आई हैं पैंतीस। डिनर के वक्त 124 मेल आए हैं और बावन फीमेल्स आई हैं। लेट्स सी कि इनमें कोई फ़र्क है कि नहीं। मैं यहीं पे इसको अब रन करता हूँ कॉन्टीजेंसी टेबल को, एंड हियर यू गो. आप देख सकते हैं अच्छा खासा फ़र्क है, क्योंकि हमने यहाँ पे भी देख लिया 124 और बावन। इसका मतलब है there is a significant difference between groups, यानी कि लंच और डिनर के टाइम पे लड़के और लड़कियों में अच्छा खासा फ़र्क है। ठीक है, ये हम इस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि males are mostly, there is no significant difference between the lunch time, तैंतीस और पैंतीस है, but on the other side at the dinner time more males are coming as compare to females. ये हमारा मेन एनालिसिस होगा। ठीक है, अब इसको और भी आप शॉर्ट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, आप डेज की बेस पे कर लें कि कौन से दिन मेल ज़्यादा आते हैं और कौन से दिन फीमेल्स। तो ये हमारे पास हैं चार दिन, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। ठीक है, और मेल और फीमेल का कंपैरिजन अगर हम करें तो कोई इतना ख़ास नहीं नज़र आ रहा सिवाय ये सैटरडे के और संडे के। सो लेट्स रन दिस। ये हमें बताता है कि reject null hypothesis, there is a significant difference between groups. कहाँ कहाँ पे है, हम देख रहे हैं कि सैटरडे और संडे को मेल्स ज़्यादा आ रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ चेक करें। अगर यहाँ पे फ़र्क नहीं भी है, यहाँ पे है, सो जहाँ पे भी फ़र्क आएगा यू हैव टू मेंशन। उसने टेस्ट ने सिर्फ यही बताना है कि किस इन दोनों ग्रुप्स में फ़र्क है कि नहीं। चलें एक और काम चेक करते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्मोकर, किस दिन स्मोकिंग वाले लोग ज़्यादा आते हैं। ठीक है, ये आप देखें, reject null hypothesis, there is a significant difference between the groups. इसकी बेस पे अगर अंदाज़ा लगाएं तो इसका मतलब ये है कि डे और स्मोकर ये दोनों में अच्छी खासी चेंज है, खासतौर पे येस और नो में, अगर स्मोकर होंगे कि नहीं। यानी कि सतारह स्मोकर हैं, पैंतालीस नहीं है, पंद्रह स्मोकर हैं, चार नहीं है, बैतालीस और पैंतालीस कोई फ़र्क नहीं है, उन्नीस और सतावन अच्छा खासा फ़र्क है। इसका मतलब है हर दिन में भी फ़र्क है और स्मोकर्स में भी फ़र्क है। So now you have an idea कि किस तरीके से chi squared test लगता है। ठीक है, अब एक और अंदाज़ा यहाँ पे लगा लेते हैं कि स्मोकर किस टाइम पे ज़्यादा आते हैं। लुक, तेईस पैंतालीस सत्तर एक सौ छः, अच्छा खासा फ़र्क होगा। Reject null, fail to reject, there is no significant difference between the groups. इसका मतलब है कि स्मोकर और नॉन स्मोकर में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। ठीक है, रीज़न क्या है, अगर आप गौर करें लंच और डिनर टाइम पे यस और नो तकरीबन बराबर बराबर है, और ये भी based on the frequency table आपको नज़र आएगा कि नहीं बराबर, but on the other side these are equal because क्योंकि हमने फ्रीक्वेंसीज को काउंट करना होता है। So this is how you can actually have an idea about contingency table और किस तरीके से आप chi square test को यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। मैं यहाँ पे डे को रख लेता हूँ और इस नोटबुक में आपको यहाँ पे रिजल्ट्स जो हैं वो दिखा देता हूँ।
chi squared test आपको नज़र आ गए होंगे, ठीक है, और chi squared test इसी तरीके से लगते हैं and it's it's very easy to implement these test और उसको इंटरप्रेट करना भी आपको अच्छे से नज़र आ जाता है। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। और ये जो चीज़ें चल रही हैं ये बेसिकली statistics की चल रही है, मैथमेटिक्स की नहीं है।